नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पे। किसान साथियों, जब भी आपने अपने लहसुन को, फसल को उखाड़ा होगा, तब आपने उसमें देखा होगा कि कुछ लहसुन के पौधे की जो जड़ें होती हैं वो लाल या गुलाबी रंग की होती हैं। तो आखिर इसका कारण क्या है और किस कंडीशन में यह हमारी फसलों को नुकसान पहुंचा सकते हैं और किस प्रकार से इस रोग से हम अपनी फसल को बचा सकते हैं, तो पूरी जानकारी इस वीडियो में कवर करेंगे। आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा। साथ ही मेरा आपसे एक निवेदन है, यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो आप उसे लाइक कीजिएगा और अन्य किसान भाई के हित में इसे शेयर जरूर कीजिएगा। किसान साथियों, इस रोग को हिंदी में नाम दे तो गुलाबी जड़ें कह सकते हैं और अंग्रेजी में इसका नाम किसान साथियों फोमा टेरेस्ट्रिस के नाम से इसे जाना जाता है। मुख्यतः यह जो रोग है जड़ों में लगने वाला रोग है और प्याज की फसल में इसे मुख्य रूप से गिना जाता है। क्योंकि लहसुन की फसल भी प्याज के कुल की ही फसल है, इसलिए इस रोग के लक्षण लहसुन की फसल में भी देखे जाते हैं। किसान साथियों, यह एक फंगस जनित रोग है और जैसा कि नाम से ही पता है कि गुलाबी जड़ का महत्वपूर्ण लक्षण ही ऐसा ही है कि इसकी से जो जड़ें होती हैं वो आपकी फसल की लाल हो जाती हैं। जो संक्रमित जड़ें हैं सबसे पहले हल्के गुलाबी रंग में बदल जाती हैं, फिर गहरे लाल रंग में और कभी-कभी बैंगनी रंग में भी बदल जाती हैं। जड़ें सिकुड़ जाती हैं, बाद में काली होकर मर भी जाती हैं। आप इसे तोड़ोगे तो ये आसानी से टूट भी जाती हैं। इस रोग का नुकसान तब देखा जाता है जब आपकी फसल में ये मध्य अवस्था में या शुरुआती अवस्था में लग जाए, क्योंकि जो ये रूट होती हैं, जो जड़ें होती हैं वो ख़राब होने लगती हैं और फिर पौधे का पोषण सही तरीके से नहीं हो पाता है, जिसके कारण फसल कमज़ोर हो जाती है और कहीं ना कहीं आपकी उपज में इसका असर आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन ये डिपेंड करता है कि यह रोग आपकी फसल में लगा कब है, यानी आपकी ये फसल यदि पकने की अवस्था में है और फिर आपकी फसल में इस प्रकार के रोग के लक्षण आते हैं तो फिर आपकी फसल को कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। किसान साथियों, अनेक प्रकार की हानिकारक फंगस हमारे खेत में होती है और उन्हीं हानिकारक फंगस की अनेक प्रजातियां हमारे खेत की मिट्टी में मौजूद हैं और उन्हीं हानिकारक फंगस की प्रजातियों में एक फुजेरियम नाम की जो फंगस होती हैं उसकी एक प्रजाति के कारण इस प्रकार से हमारे पौधे की जड़ें हैं वो इन्फेक्टेड हो जाती हैं। आपने सुना होगा, पढ़ा होगा, देखा होगा कि जो संक्रमण होता है फंगस का वो कहीं पर घाव लगने के बाद पौधे में प्रवेश करती है, लेकिन इस प्रजाति के कारण आपकी जड़ों में कोई भी नुकसान ना हो या कोई किसी कीट ने नहीं काटा हो तो भी ये फंगस आपकी जड़ों को पकड़ सकती हैं और नई नई जड़ों में भी ये संक्रमण फैल सकती हैं।
शुरुआती अवस्था में यह संक्रमण नीचे से फैलता हुआ आपके पौधे के जहाँ पर जड़ें जुड़ी रहती हैं वहाँ तक चली जाती हैं और इस प्रकार से आपके पौधे को नुकसान पहुँचाती हैं। शुरुआती अवस्था में जब आपकी फसल में यह रोग लग जाता है तो आपके जो फसल के जो पौधे हैं वो बोने रह जाते हैं और कम विकसित होते हैं। तो किसान साथियों, अपनी इस फसल को बचाने के लिए इस रोग से हम क्या कर सकते हैं? तो शुरुआत में हमें तो सबसे पहला ये करना है कि हमें अच्छा फसल चक्रण अपनाना है। प्याज और लहसुन की फसल में कम से कम तीन से छः वर्षों का फसल चक्रण अच्छी तरह से हम अपनाएंगे तो ये जो फंगस है निश्चित रूप से हमारे खेत में इतना फैल नहीं पाएगी। लगातार हम यदि प्याज lahsun ki kheti करते रहेंगे तो इसका जो प्रकोप है हमारे खेत में बढ़ता जाएगा, जिससे कि हमारी फसलें ज़्यादा इन्फेक्टेड हो सकती हैं। दूसरा किसान साथियों, ये एक हानिकारक फंगस है और फंगस को फंगस ख़त्म करता है तो हमें एक मित्र फंगस लेना है और वह है ट्राइकोडर्मा। किसान साथियों, आपने इसके बारे में सुना होगा, यह एक मित्र फफूंद है और जितनी भी हानिकारक फंगस है हमारे खेत में उन सबको समाप्त करती है। तो आप जब भी अपने लहसुन की बुआई करें उस समय इस पाउडर से यानी ट्राइकोडर्मा वीडी का जो फंगिसाइड है इससे आप अपने बीज को उपचारित ज़रूर करें, इससे आपकी फसल सुरक्षित रहेगी। किसान साथियों, खड़ी फसल में जब आपकी फसल मध्य अवस्था में है और इस प्रकार के लक्षण आपको देखने को मिले तब आप उसमें जो एक बहुत ही सस्ता और अच्छा सा फंगिसाइड है और इस फंगस में फ्यूजेरियम नाम की जो फंगस है उसमें बहुत अच्छी तरीके से काम करता है। उसका टेक्निकल नाम थायोफिनेट मिथाइल है और उसे आप रोको के नाम से जानते हैं। उसकी ड्रेंचिंग करते हैं तो भी आपकी फसल उस अवस्था में बच सकती है। किसान साथियों, इसका उत्पादन में कितना असर होगा ये आपकी फसल में कब लगा है इस बात पे डिपेंड करता है। यदि आपकी फसल मध्य अवस्था या शुरुआती अवस्था में इस रोग से इन्फेक्टेड हो जाती है तो आपको नुकसान हो सकता है, लेकिन यदि आपकी फसल बाद में जब पकने की कगार कगार में इस रोग से इन्फेक्टेड होती है या संक्रमित होती है तो आपको कोई ज़्यादा नुकसान देखने को नहीं मिलता है। तो किसान साथियों, इस प्रकार से आप अपनी फसल को बचा सकते हैं। और इस रोग को फैलने में जो सबसे बड़ा कारण हो सकता है किसान साथियों कि आपके खेत की मिट्टी में फंगस मौजूद है और ये फंगस पहले कमज़ोर पौधों पर अटैक करती है। तो आप अपनी फसल को अच्छा न्यूट्रिशन दें, उसमें खाद और उर्वरक और सिंचाई का सही तरीके से मेंटेन करें, उसे रोग मुक्त रखें तो आसानी से ये फंगस आपकी फसल के पौधों को इन्फेक्टेड नहीं कर पाएगा। यानी आपको पौधे की इम्यूनिटी बनाए रखना है। तो इस रोग से आप अपने फसल को इस प्रकार से बचा सकते हैं। किसान साथियों, यदि आपकी फसल मध्य अवस्था में है तो ही आप इन थायोफिनेट मिथाइल या ट्राइकोडर्मा वीडी का प्रयोग करके अपनी फसल को बचा सकते हैं। लास्ट कंडीशन में जब फसल पकने के कगार पे हो तो कोई ज़्यादा नुकसान देखने को नहीं मिलेगा। और यदि ये जड़ें संक्रमित हो चुकी हैं तो फिर आप यदि पाउडर का प्रयोग करते हैं या अपनी फंगिसाइड का प्रयोग करते हैं तो फिर आपको अच्छे रिजल्ट देखने को नहीं मिलेंगे। इसलिए आपको प्रिवेंटल ट्रीटमेंट इस रोग से बचाने के लिए अपनी फसल में करना है। आप दो से तीन बार, दो बार ही काफ़ी है। आप दो बार थायोफेनेट मिथाइल का अपनी फसल में, खड़ी फसल में ड्रेंचिंग कर सकते हैं और इस रोग से अपनी फसल को बचा सकते हैं। रोग लग, लगने के बाद इसके चांस बहुत कम है कि रोग ठीक हो जाए, क्योंकि तब तक नुकसान हो चुका होता है। तो किसान साथियों, आज के वीडियो में इतनी जानकारी थी। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आप अन्य किसान भाइयों के हित में पहुँचाने के लिए इस वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक किसान साथियों ख्याल रखिएगा आप अपना, अपने परिवार का और अपनी फसलों का। किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो कमेंट के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। जहाँ तक मुझे जानकारी होगी वो मैं आपको अवेलेबल कराऊंगा किसान साथियों। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।